Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
मोटू लाला में आप लोगों का स्वागत है मित्रों। YouTube का एकमात्र ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है मुफ्त ज्योतिषीय सलाह, यानी कि फ्री एस्ट्रोलॉजी कंसल्टेशन। तो मित्रों, अब बात करते हैं मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के जुलाई 2020 के मासिक राशि फल की। Monthly horoscope predictions for Taurus for July 2020। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के कैरियर के बारे में बात करते हैं। कैरियर की बात की जाए तो आप में से कुछ लोगों को ट्रांसफर का सामना करना पड़ सकता है और इस ट्रांसफर के बाद जिस नई जगह पर आप ज्वाइन करेंगे वह थोड़ी सी अधिक परिश्रम करने वाली और तनावपूर्ण हो सकती है, लेकिन धीरे-धीरे स्थितियां अनुकूलता की ओर बढ़ने लगेंगी। इस दौरान आपका अपने वरिष्ठ अधिकारियों से बेहतर तालमेल दिखाई देगा, जिसका लाभ आपको अपने कार्यक्षेत्र में होगा। इसके अतिरिक्त टेक्निकल क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए यह महीना काफी अनुकूल रह सकता है और विशेषकर उन लोगों के लिए भी जो सरकार से जुड़े कुछ शोध अथवा गुप्तचर विभाग में काम करते हैं, उन्हें इस अवधि में बेहतरीन नतीजे प्राप्त होंगे। यदि आप व्यापार करते हैं तो इस दौरान आपको अच्छे नतीजे मिल सकते हैं। हालांकि आपको अपने बिजनेस पार्टनर पर अधिक निर्भर रहना होगा, क्योंकि उनकी दिमागी उपज की वजह से ही आपका लाभ दोगुना हो पाएगा। इस प्रकार कैरियर के मामले में महीना अच्छा रहने की उम्मीद की जा सकती है। मित्रों, अब बात करते हैं मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के शिक्षा क्षेत्र के बारे में, यानी कि एजुकेशन। यदि शिक्षा की बात की जाए तो विद्यार्थियों को इस दौरान मिश्रित परिणाम मिलेंगे। जिन्होंने मन लगाकर मेहनत की है वे वास्तव में इस दौरान अच्छी उपलब्धि प्राप्त कर पाएंगे, लेकिन मंगल की दृष्टि होने के कारण आपकी पढ़ाई में कुछ बाधाएं आ सकती हैं और उसकी वजह हो सकती है आपकी अधीरता और किसी भी एक काम में एक समय में मन न लगाकर एक साथ कई कामों को करने की आदत, इसकी वजह से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। इसलिए अपनी पढ़ाई के मुख्य विषयों पर फोकस करें और उसी के अनुसार प्लान बनाकर पढ़ाई करें। यदि आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो यह समय उतना अनुकूल नहीं दिखाई देता, इसलिए आपको अभी और कुछ समय प्रतीक्षा करनी चाहिए और मेहनत करना जारी रखना चाहिए। यदि आप उच्च शिक्षा प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं तो नवम भाव में बैठे शनिदेव आपकी इसमें मदद कर सकते हैं। अच्छे स्कूल या कॉलेज में आपका नाम आ सकता है। वही जो लोग विदेशी शिक्षा का सपना देखते हैं उन्हें कुछ परिणाम मिल सकते हैं। मित्रों, अब बात करते हैं मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के पारिवारिक जीवन के बारे में, यानी कि फैमिली लाइफ के बारे में। पारिवारिक जीवन की बात करें तो उस मामले में भी आपका महीना सामान्य रहने वाला है। हालांकि महीने की शुरुआत से लेकर पूर्वार्ध का समय थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है, क्योंकि दूसरे भाव में सूर्य, राहु और बुध की स्थिति है, जिसकी वजह से वाद विवाद की स्थितियां बन सकती हैं और एक दूसरे को बातों के द्वारा नीचा दिखाने का प्रयास परिजनों द्वारा किया जा सकता है, जिससे आपके कुटुंब में तनाव की वृद्धि हो। लेकिन जैसे ही 16 तारीख को सूर्यदेव आपके तीसरे भाव में गोचर करेंगे, स्थिति में सुधार होने लगेगा और परिवार का वातावरण पहले के मुकाबले शीतल हो जाएगा। लेकिन इसी समय से आपके माता-पिता और विशेषकर पिताजी का स्वास्थ्य कुछ कमजोर पड़ सकता है, जिसके लिए आपको ध्यान देना होगा। छोटे भाई बहनों का व्यवहार काफी अच्छा रहेगा और वे आपके पक्ष में रहेंगे। वहीं बड़े भाई बहनों से हल्की फुल्की तकरार हो सकती है। मित्रों, अब बात करते हैं मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के प्रेम व वैवाहिक जीवन की, यानी कि लव एंड मैरिड लाइफ। प्रेमी युगल की बात की जाए तो आपका मन प्रेम और स्नेह से भरा रहेगा और आप अपने प्रियतम पर प्रेम लुटाने का पूरा प्रयास करेंगे। वहीं आपके प्रियतम किसी बात को लेकर उखड़े हुए हो सकते हैं, जिसकी वजह से कोई गलतफहमी होगी जो किसी अन्य व्यक्ति के कारण हो सकती है। इसलिए सबसे पहले अपने प्रियतम से मिलकर बातचीत करें और उनके मन में चलने वाली बात को जानकर उनका भ्रम दूर करने का प्रयास करें, ताकि आपकी लव लाइफ बेहतर तरीके से आगे बढ़े। इसके अतिरिक्त थोड़ा सा नरमी भरा व्यवहार करें, क्योंकि इस दौरान आपके व्यवहार में थोड़ी गर्मी हो सकती है, जिसका असर प्रतिकूल रूप से मिल सकता है। ऐसे में अपने प्रियतम के साथ समय बिताना और उनके मन की बात जानना आपके लिए अच्छा विकल्प हो सकता है। यदि आप शादीशुदा हैं तो इस दौरान आपका दाम्पत्य जीवन काफी बेहतरीन रहेगा, जहां शुक्रदेव की कृपा से आपके दाम्पत्य जीवन में प्यार और रोमांस की वृद्धि होगी। वहीं मंगल देव की कृपा से आपके जीवन साथी के माध्यम से आर्थिक लाभ के योग भी बनेंगे। यह स्थिति आपके परिवार को भी आर्थिक तौर पर मजबूत कर देगी और आप दोनों के साथ मिलकर काम करने से दाम्पत्य जीवन में भी गहराई आएगी। हालांकि इस दौरान आपकी संतान को कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आप दोनों समझदारी के साथ इन पलों को एंजॉय करेंगे और अपने दाम्पत्य जीवन को बेहतरीन बनाएंगे। मित्रों, अब बात करते हैं मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के आर्थिक जीवन के बारे में, यानी कि फाइनेंस। आर्थिक नजरिए से देखने पर पता चलता है कि आपके द्वितीय भाव में सूर्य, राहु और बुध का जमावड़ा है, तो अष्टम भाव में बृहस्पति और केतु विराजमान है। वहीं नवम भाव का स्वामी शनि नवम भाव में विराजमान होकर एकादश भाव की दृष्टि देता है, जहां मंगल भी विराजमान है। ऐसे में कहा जा सकता है कि जुलाई का यह महीना आपके लिए चिलचिलाती धूप में सर्दी के थपेड़ों के समान सुकून देने वाला रहेगा और इस महीने आपकी आर्थिक स्थिति काफी बेहतर रहने वाली है। इस महीने न केवल आप अच्छा धन कमा पाएंगे, बल्कि आप उसे जोड़ पाने में भी सफल रहेंगे। इसकी वजह से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। हल्के फुल्के खर्चे रह सकते हैं, लेकिन फिर भी प्राप्तियां अधिक होंगी। मंगल की कृपा दृष्टि के चलते विदेशी स्रोतों से भी आमदनी के योग बनेंगे और आप सुख का अनुभव करेंगे और इस धन को आप कुछ धार्मिक कार्यों पर भी खर्च करेंगे। मित्रों, अब बात करते हैं मेरे वृषभ राशि वाले मित्रों के स्वास्थ्य के बारे में, यानी कि हेल्थ। यदि स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह महीना आपके लिए मिश्रित परिणाम लेकर आएगा, लेकिन उत्तरार्ध की अपेक्षा पूर्वार्ध थोड़ा कमजोर रह सकता है और इस अवधि में आपको स्वास्थ्य समस्याएं परेशान कर सकती हैं। दूसरे भाव में उपस्थित सूर्य, राहु और बुध की युति तथा उस पर मंगल के प्रभाव के कारण और अष्टम भाव में बैठे वक्री बृहस्पति की दृष्टि होने के कारण आपको गले में दर्द, आंखों में समस्या, भोजन संबंधित परेशानियां, मोटापा या फिर टॉन्सिल की समस्या हो सकती है। इसके अतिरिक्त आपको गुदा रोग होने की संभावना भी इस महीने बन रखी है। ऐसे में उत्तम आहार लें और आवश्यक होने पर डॉक्टरी उपचार अवश्य कराएं ताकि आप अपने स्वास्थ्य को ठीक रख सकें। तो मित्रों, मैं आशा करता हूं मैंने आपको उचित जानकारी दी होगी। देखते रहिए मोटू लाला। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपने और अपने मित्रों का ज्ञान बढ़ाइए और देखते रहिए मोटू लाला। अपने समस्त ज्योतिषीय सवालों के जवाब आप हमसे मुफ्त में जान सकते हैं हमें हमारे लाइव सेशन में ज्वाइन करके। तो देखते रहिए मोटू लाला और अभी के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्ते।